Hello friends, BSc की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का एक बार फिर से मोस्ट वेलकम है। और आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे बीएससी सेकंड ईयर Zoology का फर्स्ट सेमेस्टर है कॉर्डेटा। और इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारी वीडियोस अपलोड कर चुका हूं। आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा, या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा। जैसे ही आप उस लिंक पर प्रेस, प्रेस करेंगे आप उस प्लेलिस्ट तक पहुंच जाएंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे सब फाइलम Urochordata के जनरल फीचर्स और उसके क्लासिफिकेशंस के बारे में। सब फाइलम Urochordata के अंदर जितने भी एनिमल्स होते हैं सबके सब मैराइन होते हैं और इनकी बॉडी पर एक ट्यूनिसिन केमिकल की बनी हुई एक कवरिंग होती है, एक लेयर होती है। इसी वजह से इन एनिमल्स को हम ट्यूनिकेट्स के नाम से भी जानते हैं। तो सब फाइलम Urochordata को हम tunicata के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों सब फाइलम Urochordata के अंदर आपके अंदर आपके सिलेबस के अंदर जिस एनिमल को स्टडी करना है वो है दोस्तों herdmania. इसके बाद इस वीडियो के बाद जैसे कि हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे सब फाइलम Urochordata के जनरल फीचर्स क्लासिफिकेशन के बारे में। और जब नेक्स्ट वीडियो आएंगी वो सब herdmania के ऊपर होंगी। herdmania के जनरल फीचर्स, क्लासिफिकेशन या फिर इसके बॉडी स्ट्रक्चर के बारे में, इसकी एक्सटर्नल इंटरनल मॉर्फोलॉजी, इसके हैबिट हैबिटेट के बारे में और इसकी बॉडी के अंदर जितनी भी फिजियोलॉजी की कंप्लीट करने के लिए जितना भी सिस्टम बना हुआ है, जैसे for example digestive system, respiratory system, blood vascular system, skeletal system, nervous system, reproductive system, ये सब इनकी बॉडी के अंदर होने वाली फिजियोलॉजी है। और इन फिजियोलॉजी को कंप्लीट करने के लिए इनकी बॉडी में बना हुआ है फिजियोलॉजिकल सिस्टम। जैसे फॉर एग्जांपल डाइजेशन है, डाइजेशन यानी कि फूड का पाचन, अब इसके लिए बना हुआ है इसकी बॉडी के अंदर डाइजेस्टिव सिस्टम। तो इससे रिलेटेड एग्जाम पेपर में कई बार लॉन्ग क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो उसी को हम धीरे धीरे अलग अलग नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में हम कंप्लीट करते रहेंगे वन बाय वन, ठीक है। तो दोस्तों ऐसे यहाँ पर Urochordata के अंदर सिर्फ herdmania ही नहीं, herdmania आपके सिलेबस के अंदर है, लेकिन और भी कई सारे एग्जाम्पल्स हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल ओइकोप्लूरा, यहाँ पर आप पी कर लेंगे, ये पी यहाँ पर नहीं लिखा हुआ है। ओइकोप्लूरा दोस्तों आप देख सकते हैं ये एक मैराइन एनिमल्स होता है। और दोस्तों उसके बाद आप देखेंगे कुछ और भी एग्जाम्पल्स है Urochordata के, जैसे कि साल्पा। साल्पा के बाद आप देखेंगे दोस्तों इसके अंदर पायरोसोमा, जो कि ये सब के सब मैराइन एनिमल्स होते हैं और पायरोसोमा इंडियन ओशियंस के अंदर भी पाया जाता है। एंड उसके बाद आप देखेंगे दोस्तों herdmania को आप ऑलरेडी देख चुके हैं, herdmania आपके सिलेबस के अंदर है। और उसके बाद जो लास्ट बचा हुआ है वो है डोलियोलम। ये कुछ फेमस एग्जाम्पल है सब फाइलम Urochordata के, जो कि आप इसको याद कर सकते हैं, ठीक है। अभी हम क्लासिफिकेशन करेंगे तो हमको पता चलेगा कि डोलियोलम कहाँ पर रखा गया है, herdmania, पायरोसोमा, साल्पा, ओक्योप्लूरा, ये सब कहाँ पर रखा गया है, क्लासिफिकेशन में हमें पता चल जाएगा। और इनके अलग अलग फीचर्स क्या हैं। दोस्तों Urochordata का मतलब क्या होता है? Urochordata वर्ड को अगर आप स्प्लिट करें तो यूरो का मतलब होता है दोस्तों टेल, यानी कि पूंछ, और कॉर्डेटा आप ऑलरेडी जानते हैं, कॉर्डेटा वर्ड जो लिया गया है वो नोटोकॉर्ड से लिया गया है। तो यूरो का मतलब होता है टेल, यानी कि जो दोस्तों इनमें इन एनिमल्स के अंदर जो टेल होती है उसके अंदर नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होता है, वो भी लार्वल स्टेज में, यानी कि एडल्ट में जाते जाते जब उसमें रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस होता है तो वो जो नोटोकॉर्ड होती है वो डिसअपेयर हो जाती है, गायब हो जाती है, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखना है। Urochordata इसीलिए इनका नाम पड़ा क्योंकि इनके जो टेल में नोटोकॉर्ड पाई जाती है, वो भी इसकी लार्वल स्टेज के अंदर, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इसके जनरल फीचर्स को रिपीट करते हैं।
चलिए दोस्तों हेडिंग डाल लीजिए general characters and classification of Urochordata. सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे Urochordata के जनरल कैरेक्टर्स के बारे में, फिर उसके बाद हम डिस्कस करेंगे Urochordata के क्लासिफिकेशन के बारे में। So guys, before starting the general characters of the Urochordata, we should be know that what is actually position of Urochordata in classification of chordata. यानी कि जब हम क्लासिफिकेशन कॉर्डेटा का करते हैं तो हमें इसकी पोजीशन कहाँ पर दिखाई देती है, ये किस डिवीजन के अंदर आता है, तो इस चीज़ को हमें समझना है। तो आइए एक बार फिर से थोड़ा सा रिपीट करते हैं, फिर उसके बाद हम डिस्कस करेंगे जनरल कैरेक्टर्स ऑफ Urochordata या tunicata. दोस्तों फाइलम कॉर्डेटा को हमने दो भागों में डिवाइड किया था, ठीक है, दो ग्रुप्स में डिवाइड किया था। किस बेस पर कि कुछ एनिमल्स ऐसे थे फाइलम कॉर्डेटा के अंदर, जितने भी एनिमल्स थे, तो जो एनिमल जिनके अंदर ब्रेन बॉक्स प्रेजेंट था, यानी कि क्रेनियम या कपाल जिसको हिंदी में बोलते हैं, वो प्रेजेंट था, उसको हमने कहाँ पर रखा, वर्टिब्रेट के अंदर, ठीक है, यानी कि क्रेनिएटा के अंदर। और ऐसे एनिमल जिनमें कपाल या ब्रेन बॉक्स अब्सेंट था, उसको हमने ए क्रेनिएटा के अंदर रखा। तो ग्रुप ए क्रेनिएटा के अंदर दोस्तों रखे गए हैं तीन सब फाइलम, ठीक है। कौन कौन से फाइलम, सब फाइलम, एक तो सब फाइलम Urochordata और एक सब फाइलम सिफेलोकोर्डेटा और एक सब फाइलम हेमिकोर्डेटा। और रिसेंटली मैंने आप, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि हेमिकोर्डेटा जो सब फाइलम हेमिकोर्डेटा है उसको हमने यहाँ से निकाल दिया है, ठीक है। इस, इस क्लासिफिकेशन के अंदर जो हमने तीन सब फाइलम में डिवाइड किया था उसमें से जो सब फाइलम हेमिकोर्डेटा है उसको रिसेंटली इसमें से निकाल दिया गया है। इतनी बात आपको क्लियर होनी चाहिए। अब दूसरा पॉइंट, अब हमारे पास बचे हुए हैं दो सब फाइलम, जो कि सब फाइलम सिफेलोकोर्डेटा को पिछली वीडियो के अंदर हम डिस्कस कर चुके हैं, उसके क्लासिफिकेशन को भी हम कवर कर चुके हैं। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम क्या कवर कर रहे हैं, सब फाइलम Urochordata या tunicata के नाम से भी इसको हम जानते हैं। तो अभी हम क्या करेंगे, जैसा कि हमें पोजीशन पता चल गया, बाकी सब तो हम जानते हैं कि वर्टिब्रेट के अंदर जितने भी एनिमल्स हैं वो जो है उनके अंदर जो वर्टिब्रेट कॉलम पाया जाता है, क्योंकि इसमें जो नोटोकॉर्ड होती है वो चेंज हो जाती है वर्टिब्रेट कॉलम में। तो ये सब मैं जनरल फीचर्स के अंदर काफ़ी अच्छे से बता चुका हूँ। आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा, जैसे आप उस लिंक पर प्रेस करेंगे आप उन सभी वीडियोस तक पहुँच जाएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सब फाइलम Urochordata के जनरल कैरेक्टर्स के बारे में। और इस जनरल कैरेक्टर्स को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ पॉइंट्स बता देता हूं। दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं, मैंने आपको यहाँ पर एक लंबी लंबी लाइन में नोट्स बनाए, यहाँ पर हम ये मैंने इसलिए लिखा है ताकि आप अच्छे से नोट्स बना सकें। हालांकि मैं चाहता तो इसको एक लाइन में लिख करके अब मैं पूरी लाइन एक्सप्लेन कर सकता था, लेकिन आपको नोट्स बनाना है, एग्जाम पेपर में एक्सप्लेन करना है, तो इसलिए आप सभी के सभी इन सभी सबसे पहले जो भी मैं जनरल फीचर्स आपको मैं लिखवा रहा हूँ, सबसे पहले इसको आप अच्छे से समझेंगे, फिर आप इसको नोट करेंगे। उसके बाद हमारा पैटर्न क्या होगा, जब हम सभी जनरल फीचर्स को खत्म कर लेंगे, अभी और भी जनरल फीचर्स हैं यहाँ पर, ओनली टेन नहीं है, और भी है, मैं अब जो आपको लिखवाने वाला हूँ। तो उन सभी जनरल फीचर्स को लिखने के बाद मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा जिसके हेल्प से आप, जैसे फॉर एग्जांपल ये लंबी सी लाइन आपको तीन लाइनों में एक्सप्लेन किया गया है, सिर्फ एक वर्ड आपको याद करना होगा और उस एक वर्ड से पूरी तीनों की तीनों जो लंबी लाइन्स है ये याद हो जाएंगी। इसी को कहा जाता है एक ट्रिक मिल गई है जिसके बेस पर हम पूरी लंबी लाइन एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो ऐसे छोटे छोटे पॉइंट्स होने चाहिए जिनको हम मेन पॉइंट्स कहा जाता है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के लिए आपको बता देता हूँ, कि जैसे दोस्तों अगर मैं कहता हूँ इनका ब्लड वेस्कुलर सिस्टम कैसा है, तो हमारा टॉपिक सिर्फ रहेगा ब्लड वेस्कुलर सिस्टम। अब उस ब्लड वेस्कुलर सिस्टम में हमें ये देखना है कि ओपन टाइप है, क्लोज टाइप है, उसमें के अंदर हार्ट कैसा है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये उसी ब्लड वेस्कुलर सिस्टम के टॉपिक से ही निकल कर आ जा रही हैं, ठीक है। तो इस तरीके से याद करने का एक ट्रिक होता है। आप किसी भी सब फाइलम या, या किसी भी बॉटनी के अंदर आप किसी भी फैमिली या ऑर्डर या उसके जितने भी फीचर्स है, टैक्सोनॉमिक रैंक होता है, हर चीज़ होती है, उनकी जनरल फीचर्स को आप इसी तरह से याद कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं स्टार्ट करता हूँ जनरल कैरेक्टर्स। दोस्तों सबसे पहले तो Urochordata के अंदर कितनी स्पीसीज आती हैं, तो लगभग 200 स्पीसीज आती हैं, ठीक है। कितनी आती हैं Urochordata के अंदर? लगभग 200 स्पीसीज, और सभी के सभी दोस्तों मैराइन एनिमल्स हैं, यानी कि समुद्र में पाए जाने वाले एनिमल्स। अब आपके सबसे पहले तो माइंड में एक चीज़ फिक्स हो जानी चाहिए दोस्तों, जैसे फॉर एग्जांपल अभी मैं कह रहा हूँ इनके मेंबर ये एनिमल्स हैं, तो आपके माइंड में कोई ना कोई एनिमल की चित्र जरूर बन रहा होगा, कोई ना कोई डायग्राम जरूर बन रहा होगा। आप उसके लिए एक सबसे अच्छा बेस्ट ऑप्शन है कि अगर आप Urochordata को पढ़ रहे हैं तो आप herdmania का डायग्राम अपने माइंड में सेट कर लीजिए। herdmania का डायग्राम, अगर आपने वो डायग्राम सेट कर लिया तो अब आप इसके जनरल फीचर्स को आसानी से समझ पाएंगे, उसको ऑब्जर्व भी कर पाएंगे, फील भी कर पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ऑल यूरोकॉर्डेट्स आर मैराइन, जितने भी यूरोकॉर्डेट्स हैं सबके सब मैराइन हैं। सबसे पहले यहाँ पर ये पॉइंट नोट कीजिए, the sub phylum Urochordata constitute a unique group of animal under the phylum Chordata. Phylum Chordata के अंदर बहुत ही यूनिक एनिमल्स हैं and the member of this sub phylum exhibits a high degree of diversity in form, habit and habitat. दोस्तों ये वास स्थान, हैबिट और हैबिटेट में काफ़ी सारी डाइवर्सिटी शो करते हैं, मतलब सब, लगभग सभी जगह पूरे वर्ल्ड में ये पाए जाते हैं। जितने भी मैंने कहा कि मैराइन एनिमल्स हैं, जहाँ जहाँ भी समुद्र होता है, इनकी इस मेंबर के जितने भी कुछ एनिमल्स हैं वो डेफिनेटली वहाँ पर कुछ एक, एक नया वहाँ पर एनिमल जरूर दिखाई देगा। यानी कि आप किसी भी समुद्र में या किसी भी मैराइन वाटर के अंदर देखेंगे तो इनका एक मेंबर आपको ज़रूर दिख जाएगा, ठीक है। इतनी हाई डिग्री ऑफ डाइवर्सिटी देख शो करते हैं। तो पहला पॉइंट नोट करेंगे, ऑल यूरोकॉर्डेट्स आर मैराइन, सभी के सभी जो यूरोकॉर्डेट्स हैं वो सब के सब कैसे हैं, समुद्री हैं, समुद्र में रहने वाले। दूसरा पॉइंट, ये सेसाइल होते हैं एंड परमानेंटली पेलाजिक होते हैं। पेलाजिक का मतलब दोस्तों जो समुद्र में रहने वाले एनिमल्स होते हैं उनको पेलाजिक कहा जाता है, और ये परमानेंटली पेलाजिक है, यानी कि समुद्र में ही रहते हैं। दूसरा पॉइंट है, the adults are mostly degenerated and unsegmented. दोस्तों इनके जो एडल्ट्स होते हैं, सबसे पहले तो एडल्ट्स का नाम कैसे आया, क्योंकि इसमें लार्वा भी होती है, ठीक है, यानी कि एडल्ट्स का हमने नाम लिया, इसका मतलब इसके अंदर लार्वा भी बनते हैं। तो दोस्तों इनके अंदर जो एडल्ट्स होती है वो डीजनरेटेड होती हैं। डीजनरेटेड का मतलब क्या हुआ कि लार्वल स्टेज में जो जो फीचर्स दिखाई दे रहे थे वो धीरे धीरे डीजनरेट होकर के एक नया फीचर्स शो कर रहे हैं। मतलब कि क्या हो रहा है, जैसे मैं आपको बताना चाहूँगा, कि दोस्तों इनका जो लार्वा होता है वो कोर्डेटा के सभी फीचर्स को शो करता है। नोटोकोड प्रेजेंट है, गिल स्लिट्स प्रेजेंट है, ठीक है, डोर्सल नर्व कोड प्रेजेंट है, ये सब इसमें प्रेजेंट है। लेकिन दोस्तों जैसे जैसे वो एडल्ट में कन्वर्ट हो रहा है नोटोकोड गायब हो रही है, सिर्फ एक फीचर्स बचा हुआ है, वो है गिल स्लिट्स या फेरेंजियल गिल स्लिट्स जो होती है, सिर्फ एक फीचर्स बना हुआ है। तो यानी कि स्टार्टिंग में हमें ये लग रहा था इनके लार्वा को देख करके कि ये कोई हाइयर कॉर्डेट बनेगा, लेकिन वही होता है कि खोदा पहाड़ और निकली चुहिया, यानी कि मामला क्या होता है बाद में देखने को मिलता है कि वो डीजनरेट हो जाते हैं, यानी कि जो नोटोकोड जो टेल में प्रेजेंट थी वो कंप्लीटली एडल्ट में जाते जाते डिसअपियर हो जा रही है। तो इसीलिए यहाँ पर डीजनरेट वर्ड यूज़ किया गया, ठीक है, जहाँ पर किसी चीज़ का अपक्षय हो रहा है, मतलब कि हाँ वहाँ पर कमी पाई जा रही है, ठीक है, जो करेक्टर्स पहले मिल रहे थे वो धीरे धीरे डीजनरेट होकर के कुछ ही करेक्टर्स बचे हुए हैं। तो the adults are mostly degenerated and unsegmented, कोई भी इनकी बॉडी पर सेगमेंट नहीं पाया जाता, तो इसलिए अनसेगमेंटेड होते हैं इनके एडल्ट। तीसरा पॉइंट नोट करेंगे, the notochord is confined to the tail region. Notochord कहां पर प्रेजेंट होती है दोस्तों? लार्वा के टेल रीजन में, उसकी पूंछ में पाई जाती है, इसीलिए इनका नाम पड़ा है Urochordata. यूरो का मतलब होता है दोस्तों टेल और कोडेट का मतलब नोटोकोड, तो इसका मतलब नोटोकोड कहां पर प्रेजेंट है? उसके ओनली टेल रीजन में। और, और आपको पता होना चाहिए कि जो टेल रीजन में किस स्टेज में, लार्वल स्टेज में, यानी कि एडल्ट में जाते जाते वो फीचर्स भी गायब हो जा रहा है, ठीक है। For this characteristics features the name of the group is given Urochordata. इसी कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स की वजह से इसको नेम गिवन किया गया Urochordata. And other features, a dorsal hollow nerve cord, pharyngeal slits and post anal tail are found in larval stage. Larval stage में मैंने कहा इनके बॉडी के अंदर या लार्वल बॉडी के अंदर डोर्सल होलो नर्व कॉर्ड भी पाई जा रही है, फेरेंजियल स्लिट्स भी पाई जा रही है, पोस्ट एनल टेल भी पाया जा रहा है, ठीक है। और साथ में हमने देखा कि उसकी टेल के अंदर जो है नोटोकोड भी पाई जा रही है। तो यानी कि ये जो कोर्डेटा के जो मेन फंडामेंटल फीचर्स हैं वो ये इसके लार्वल स्टेजेस में शो हो रहे हैं, बट एडल्ट स्टेज में जाते जाते वो गायब हो रहा है, क्योंकि इसमें कौन सा इस तरह का जो मेटामॉर्फोसिस होगा उसको हम बोलते हैं रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस, जिसके अंदर कोई चीज़ जो स्टार्टिंग में उसके लार्वल स्टेज में थी बट एडल्ट में वो गायब हो जा रही थी, ठीक है। तो इसमें कौन सा मेटामॉर्फोसिस हुआ? रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस। आगे बढ़ते हैं, ये हमने नोट कर लिया है। दे रिटेन ओनली, यानी कि एडल्ट में जाते जाते वो क्या बचा कर रखते हैं, क्या रिटेन करके रखते हैं, ब्रैंकियल स्लिट्स, या आप कह सकते हैं जो फेरेंजियल गिल स्लिट्स होते हैं, सिर्फ वही बचा हुआ रहता है इन एडल्ट के अंदर। बाकी सब जो है डोर्सल होलो नर्व कॉर्ड, ये जो टेल, ये जो नोटोकोड होता है, ये सब उसमें डिसअपियर या गायब हो जाता है। उसके बाद चौथा पॉइंट क्या है, the body is enveloped by the flexible tunic और टेस्ट। इनकी बॉडी के ऊपर दोस्तों एक फ्लेक्सिबल कवरिंग पाई जाती है जिसको हम ट्यूनिक या टेस्ट भी बोलते हैं, and hence completely known as, इसीलिए इसको कंप्लीटली इन एनिमल्स को क्या कहा जाता है, ट्यूनिकेट्स कहा जाता है। The material of the tunic is unique, जो मटेरियल होता है ट्यूनिक का वो यूनिक होता है।
And because it contain cellulose, इसके अंदर दोस्तों सेलुलोस बना होता है जो कि आप जानते हैं एक पॉलीसेकेराइड्स है जो कि प्लांट मटेरियल में भी पाया जाता है, ठीक है। तो ट्यूनिसिन नाम का जो केमिकल्स होता है दोस्तों वो सेलुलोज से एकदम रिसेंबल करता है, आप कंप्लीटली ऐसा भी नहीं कह सकते इसके अंदर सेलुलोज पाया जाता है। तो इसीलिए दोस्तों ये जो है इसको हम ट्यूनिकेट्स के नाम से भी जानते हैं। पांचवा पॉइंट क्या है, the free end of the body, इसकी जो बॉडी है फ्री एंड पर दोस्तों bears a opening the mouth and atriopore, mouth present होता है और साथ में एट्रियोपोर भी होता है। अच्छा, इनकी बॉडी किस तरह की होती है, हम बॉडी को देखते हैं, आपने सुना होगा बायलेटरली सिमेट्रिकल, सिमेट्रिकल बॉडी या एसिमेट्रिकल बॉडी। बायलेटरली सिमेट्रिकल में क्या होता है कि अगर आप किसी एनिमल्स को बीचों बीच काटते हैं, अगर वो दोनों तरफ बराबर बराबर भागों में कटता है, उनके दोनों जो लेटरल साइड जो बचे हुए हैं वो एकदम बराबर बराबर कटते हैं, जो भाग इधर है, दो ऑर्गन, जो ऑर्गन्स इधर है वही ऑर्गन्स उधर भी है, तो उसको कहा जाता है बायलेटरली सिमेट्रिकल, यानी कि हिंदी में द्विपार्श्व सममित। लेकिन दोस्तों इनकी बॉडी जो होती है, इन एनिमल्स की बॉडी वो एसिमेट्रिकल होती है, यानी कि सम्मित असम्मित रहती है, ठीक है। यानी कि इनकी बॉडी को अगर दो भागों में काटा जाए, काटा जाए तो इधर कुछ पार्ट आएगा, इधर कुछ पार्ट आएगा, यानी कि जो ऑर्गन्स इधर है वो इधर नहीं आएंगे। तो इस तरह की बॉडी जो होती है वो कहलाती है एसिमेट्रिकल, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, the body is enveloped by the, ये हम कवर कर चुके हैं, ये भी हम कवर कर चुके हैं कि इनकी बॉडी में जो है माउथ और ओपनिंग एट्रीपोर पाया जाता है। The proximal part of the alimentary canal, इनके एलिमेंट्री का जो प्रॉक्सिमल आगे वाला जो पार्ट होता है दोस्तों इज ग्रेटली एनलार्ज, बड़ा होता है एकदम, ठीक है, एनलार्ज होता है, जो कि, uh, to form a spacious pharynx, जो कि फेरिंग्स बनाता है, and adapted for the filters feeding, जो कि फिल्टर फीडिंग करता है। दोस्तों ये सीलियरी फीडिंग, इनके अंदर अगर आप फीडिंग की बात करें, पोषण किस तरह से करते हैं, तो इनकी जब हम, अ, herdmania के डाइजेस्टिव सिस्टम को डिस्कस करेंगे तो वहाँ पर हम देखेंगे कि इसमें जो है सीलियरी फीडिंग होता है, ठीक है। सातवां point, respiration perform by the exchange. दोस्तों अगर आप एक चीज़ ऑब्जर्व करें कि अगर इसको याद करने का एक और ट्रिक है, अगर आप अप, आप, अगर आप अपनी खुद की बॉडी का कंपैरिजन इनके बॉडी के साथ करने लग जाएं तब भी आपको कई सारे पॉइंट्स याद हो सकते हैं। जैसे आपकी बॉडी स्ट्रक्चर कैसी है, सिमेट्रिकल है या अनसिमेट्रिकल है, तो हम जानते हैं हमारी बॉडी बायलेटरली सिमेट्रिकल होती है। और उस इसके बाद अगर आप देखें, आप, आप भी सांस लेते हैं तो ये भी सांस लेते होंगे, अगर आप भी रिप्रोडक्शन करते हैं तो ये भी रिप्रोडक्शन करते होंगे, आप भी ब्लड वेस्कुलर सिस्टम है आपका भी है तो इनका भी होगा, आप भी खाना पीना खाते हैं ये भी खाना पीना खाते होंगे, तो इस तरीके से इनका भी, इनके बॉडी में भी डाइजेशन होता होगा। तो इनके अंदर किस तरह का डाइजेशन होता है, आपके अंदर किस तरह का डाइजेशन होता है, तो अगर आप खुद से भी कंपेरिजन करेंगे तो भी कई सारे पॉइंट्स आपको याद आ जाते हैं, ठीक है। सो रेस्पिरेशन, ये भी दोस्तों सांस लेते हैं, आप भी सांस लेते हैं, तो इनके अंदर रेस्पिरेशन कैसे होता है, perform by the exchange across the, इनके अंदर गैस का एक्सचेंज कैसे होता है, अक्रॉस the tunic. दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया इनकी बॉडी के ऊपर जो कवरिंग पाई जाती है उसको ट्यूनिक कहा जाता है, क्योंकि वो, ठीक है, तो वो उस ट्यूनिक से गैसियस का एक्सचेंज हो जाता है और साथ में फेरेंजियल स्लिट्स के से, जो इसमें गिल स्लिट्स प्रेजेंट है उसके थ्रू भी, तो इनकी बॉडी सरफेस से भी यानी कि ट्यूनिक से भी गैस का एक्सचेंज हो जाता है और साथ में फेरेंजियल स्लिट से भी। तो यह है रेस्पिरेशन परफॉर्म करने का तरीका। आठवां पॉइंट क्या है इनका, ब्लड वेस्कुलर सिस्टम जो होता है वो दोस्तों इनके अंदर ओपन टाइप का होता है।
अगर हम अपनी बॉडी से कंपैरिजन करें तो हमारा close type of blood vascular system पाया जाता है, क्योंकि हमारी बॉडी के अंदर दोस्तों जो ब्लड फ्लो करता है वो वेन्स के अंदर, नसों के अंदर फ्लो करता है। लेकिन यहाँ पर ओपन टाइप है, यानी कि इनकी बॉडी के अंदर कोई स्पेसिफिक वेसल्स नहीं है, बॉडी इनके नॉर्मली ओपन टाइप होता है, यानी कि जो ब्लड है वो इनकी बॉडी में ओपनली फ्लो करता रहता है। एंड हार्ट is simple, इनका जो हार्ट होता है वो सिंपल होता है, ट्यूबुलर और वेंट्रल साइड में ट्यूबुलर होता है और वेंट्रल साइड में प्रेजेंट होता है। और इनके ब्लड के अंदर एरिथ्रोसाइट्स एब्सेंट होती है। ब्लड कंटेंट सेल्स, इनकी ब्लड के अंदर सेल्स तो प्रेजेंट है बट एरिथ्रोसाइट्स इनके अंदर एब्सेंट होता है। नौवां पॉइंट दोस्तों, ये एक्सक्रेशन भी करते हैं। उत्सर्जन, उत्सर्जन किसको कहा जाता है? जब हम वेस्ट मटेरियल बॉडी से बाहर निकालते हैं, जैसे यूरिन पास करते हैं, फीसिस पास करते हैं, बॉडी से बाहर निकालते हैं, तो इनके बॉडी के भी अंदर हानिकारक यूरिन बनता होगा, तो उसको भी कैसे बाहर ये निकालेंगे? तो उसको निकालने की जो प्रोसीजर है वही एक्सक्रीशन है। तो excretion is performed by the neural gland. ये जो है न्यूरल ग्लैंड से, पाइलोरिक ग्लैंड से, नेफ्रोसाइट्स, ये सब इन एनिमल्स के अंदर कुछ स्पेसिफिक एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स होते हैं जिसकी हेल्प से ये अपनी बॉडी से जो हानिकारक अमोनिया या फिर यूरिक एसिड, इन सभी को बाहर निकालते हैं। ठीक है, तो ये प्रोसीजर हो जाएगा एक्सक्रीशन। दसवां पॉइंट है दोस्तों, most of the chordate characters. दोस्तों इन एनिमल्स के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा जो कॉर्डेट कैरेक्टर्स है that were present during the larval period, जो कि लार्वल पीरियड में इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, disappear during the metamorphosis into the adult. Adult में कन्वर्ट होते होते जब इनके अंदर मेटामॉर्फोसिस होता है, रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस होता है, तो वो जो most of the chordate features है उनको ये लूज कर देते हैं, उनको कंप्लीटली खत्म कर देते हैं। ठीक है, तो ये था दसवां पॉइंट। तो I hope दोस्तों यहाँ तक कि आपने नोट कर लिया है, तो अभी आप इसको फटाफट नोट कीजिए, उसके बाद हम डिस्कस करते हैं नेक्स्ट जनरल फीचर्स के बारे में। Urochordata के टेन पॉइंट्स को नोट करने के बाद अब आप नोट करेंगे पॉइंट नंबर इलेवन। पॉइंट नंबर इलेवन में आप नोट करेंगे the urochordate are mostly hermaphrodite. दोस्तों यूरोकोर्डेट एनिमल्स जो होते हैं मोस्टली ज़्यादातर जो होते हैं वो हर्माफ्रोडाइट होते हैं। That means इनकी एक ही बॉडी के अंदर मेल और फीमेल दोनों सेक्स ऑर्गन पाए जाते हैं। ठीक है, जब किसी एक ही बॉडी के अंदर मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन पाया जाता है तो वो कंडीशन हर्माफ्रोडाइट या बाइसेक्सुअलिटी कहलाती है। बट कुछ स्पीसीज ऐसी भी हैं दोस्तों जैसे कि Distyphylla, Holozoa and Sycozoa and in the Oikopleura dioica जो कि लार्वेसी से बिलोंग करता है, इनके अंदर यूरिसेक्सुअलिटी को नोटिस किया गया। तो एक्सेप्शनल केस हर जगह होते हैं, बट आपको इतना नोट करना है कि जो मोस्टली एनिमल्स होते हैं Urochordata के वो बाइसेक्सुअलिटी होते हैं, उनके अंदर बाइसेक्सुअलिटी देखने को मिलता है, या फिर वो हर्माफ्रोडाइट होते हैं। ठीक है, यानी कि दोनों का एक ही मतलब है कि एक ही बॉडी के अंदर मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन पाया जा रहा है। नोट करेंगे point number twelve, fertilization is cross and external and take place in sea water, यानी कि समुद्र के अंदर, वाटर के अंदर फर्टिलाइजेशन हो रहा है। तो सबसे पहले तो पॉइंट ये कर, नोट करेंगे कि फर्टिलाइजेशन इनमें क्रॉस फर्टिलाइजेशन पाया जा रहा है। तो आप क्या आप जानते हैं क्रॉस फर्टिलाइजेशन पाए जाने का रीज़न क्या है? तो ये रीज़न मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। इनके अंदर प्रोटोगाइनस, इनकी जो ओवरी होती है प्रोटोगाइनस कंडीशन में होती है, यानी कि इनकी जो ओवरी है वो पहले ही मैच्योर हो जाती है।
थोड़ा ध्यान से समझने की कोशिश करना जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। मैंने कहा कि इनकी बॉडी के अंदर मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन पाया जा रहा है, ये बात क्लियर हुई। लेकिन जो फीमेल सेक्स ऑर्गन जो ओवरी होती है वो वो स्पर्म से पहले ही मैच्योर हो रही है, ठीक है। ओवरी पहले मैच्योर हो रही है और स्पर्म जो है बहुत देर बाद, मतलब कि कई दिनों बाद उस, ठीक है। यानी कि आप ये समझ सकते हैं कि जिस समय ओवरी मैच्योर हुई उस समय उसे फर्टिलाइजेशन की ज़रूरत है, स्पर्म की ज़रूरत है ताकि वो जो है उस फर्टिलाइज हो सके। तो इसके लिए दोस्तों दूसरे एनिमल का जो स्पर्म है वो आकर के फर्टिलाइज करता है। तो यानी कि इनके अंदर मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन भले ही पाए जा रहे हैं लेकिन फर्टिलाइजेशन फिर भी क्रॉस हो रहा है, यानी कि दूसरे एनिमल का जो स्पर्म है वो दूसरे किसी दूसरे एनिमल के एग को फर्टिलाइज कर रहा है, क्योंकि एग इसमें सबसे पहले मैच्योर हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह की मैच्योरिटी, इस तरह की जो कंडीशन है प्रोटोगाइनस कंडीशन कहलाती है। तो फर्टिलाइजेशन क्रॉस है, एक्सटर्नल है, ठीक है। एक्सटर्नल यानी कि outside the body and take place in sea water, water के अंदर हो रहा है, ठीक है। तेरहवां पॉइंट नोट करेंगे, asexual reproduction accomplish by the formation of buds. दोस्तों बर्ड फॉर्मेशन के थ्रू थ्रू जो है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। Development occur through a free swimming tadpole larva. इनके अंदर सबसे पहली बात तो डेवलपमेंट कैसा होता है दोस्तों, डायरेक्ट डेवलपमेंट नहीं होता, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है। डेवलपमेंट टू टाइप का होता है, डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट। डायरेक्ट में क्या होता है कि कोई भी लार्वाल स्टेज नहीं आती, लेकिन इनडायरेक्ट में क्या होता है, सबसे पहले डेवलपमेंट होगा तो लार्वा बनेगा, तब जाकर वो एडल्ट में कन्वर्ट होगा। तो इनके अंदर लार्वा बन रहा है, इसका मतलब डेवलपमेंट कैसा होगा, इनडायरेक्ट। तो occur through a free swimming tadpole larva, free swimming tadpole larva बनता है। तो ये था दोस्तों जनरल फीचर्स। अब मैं आपको, मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिसके थ्रू आप इसको आसानी से याद करेंगे। तो वो ट्रिक कुछ और नहीं, वो सिर्फ ऐसे ही है दोस्तों। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमने इसके इतने सारे जनरल फीचर्स को याद किया। दोस्तों एक प्रोफेसर का माइंड कैसा होता है, जब आप दे, आपने देखा होगा आपके कॉलेज में प्रोफेसर लेक्चर देता है तो उसका माइंड सेटअप कैसा होता है, उसके माइंड में इतनी सारी चीज़ें कैसे कैचअप हो जाती हैं, वो मैं आपको बताता हूँ। आपके माइंड में भी इसी तरह से हो सकती हैं। कैसे दोस्तों, सबसे, सबसे पहले ये जो आप पॉइंट्स देख रहे हैं, ये सभी जितने भी फाइलम्स हैं, जितने भी फाइलम, उन सभी फाइलम के लिए वैलिड हो जाएगा। सभी एनिमल्स को आप इसी पॉइंट के नज़रिए से देखने स्टार्ट कर दीजिए। जैसे फॉर एग्जांपल हम हैबिट और हैबिटेट की बात करते हैं, ठीक है। अब एक प्रोफेसर के माइंड में आया है हैबिट एंड हैबिटेट, तो अब वो क्या सोचेगा, अब उसके माइंड में हैबिट और हैबिटेट पॉइंट से कई सारी चीज़ें निकल कर आ गई। आप इस चीज़ को भूल जाओ, जो ब्लू कलर में है उसको भूल जाओ, ये जो ग्रीन कलर में मैंने रिप्रेजेंट किया है जो वर्ड्स, इनको याद कर लो बस। इनको याद करने का मतलब है आपने सारी चीज़ें याद कर ली, ठीक है। इन सभी पॉइंट से आप पूरा जनरल फीचर्स भर सकते हो, पूरा किताब भर सक-, पूरी कॉपी भर सकते हो अपनी। कैसे, देखो हैबिट और हैबिटेट की अगर हम बात करते हैं तो हैबिट हैबिटेट कैसा भी हो सकता है, कोई टेरेस्ट्रियल है, ठीक है, यानी कि धरती पर रहने वाला, कुछ एरियल है जो कि वायु में रहते हैं, ठीक है, कुछ गीली मिट्टी में पाए जाते हैं, कुछ किसी चट्टान के से अटैच होकर पाए जाते हैं, कुछ मैराइन वाटर में, कुछ फ्रेश वाटर में, मतलब कि कई सारे हैबिटेट हो सकते हैं। हैबिट और हैबिटेट कई तरह के हो सकते हैं। तो दोस्तों ये जो एनिमल्स है ये मैराइन है, हमें पता है समुद्र में पाए जाते हैं तो हम कहेंगे मैराइन है। फ्री स्विमिंग होते हैं और एडल्ट जो होता है, एडल्ट में जब पूरी तरीके से वो एडल्ट हो जाएंगे तो वो कहीं पर जाकर के फिक्स हो जाते हैं, यानी कि किसी चीज़ से अटैच होकर के फिक्स हो जाते हैं। तो इस तरीके से हैबिट और हैबिटेट पॉइंट हमारा कवर हो जाएगा। अब हम बात करते हैं इनकी बॉडी की। इनकी बॉडी किसी न किसी तरह से होगी, तो आपका पॉइंट क्या हो जाएगा नोटिस करने का, बॉडी। अब इस बॉडी से कितने सारे पॉइंट्स लिंक है, ज़रा इस चीज़ को ध्यान से देखना, क्योंकि हमें इस सिर्फ हमने, हमने बॉडी वर्ड याद किया और इससे देखो कितने सारे पॉइंट लिंक है। जैसे कि इनकी बॉडी कैसी हो सकती है, एसिमेट्रिकल हो सकती है किसी की बॉडी, रेडियली सिमेट्रिकल हो सकती है, बायलेटरली सिमेट्रिकल हो सकती है, ठीक है, तो सिमेट्रिकल भी हो सकती है। तो हमें ये देखना है कि इनकी बॉडी कैसी है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है एसिमेट्रिकल है, यानी कि अगर आप इनको दो भागों में बराबर भागों में काटना चाहें तो ये नहीं कट सकते, अगर कट जाएंगे तो वो बायलेटरली सिमेट्रिकल होंगे। तो एसिमेट्रिकल है, बात खत्म। दोस्तों इनका अगर आप इसी बॉडी में अब इसका साइज भी देख सकते हैं आप कि आखिर इन एनिमल्स का साइज कैसा है। तो यहाँ पर दोस्तों ये वेरिएशन शो करते हैं, यानी कि कोई एनिमल ज़्यादा बड़ा है, कोई एनिमल ज़्यादा छोटा है, कोई एनिमल मीडियम है, तो यानी कि काफ़ी सारा वेरिएशन इनकी साइज में देखने को मिल रहा है। लेकिन ये पॉइंट कैसे, किससे लिंक है, बॉडी से। अब इसी बॉडी से एक और पॉइंट लिंक है, इनकी बॉडी कैसी है, अनसेगमेंटेड होती है। आपने देखा कि आर्थ्रोपोड एनिमल्स की बॉडी कैसी होती है, सेगमेंटेड होती है, इनकी अनसेगमेंटेड है। अगर आप देखें तो इनके अंदर टेल पाया जा रहा है, कौन सी स्टेज में, लार्वल स्टेज में टेल पाया जा रहा है, और उसी लार्वल, उसी टेल के अंदर दोस्तों नोटोकॉर्ड भी प्रेजेंट है, ठीक है। तो वो किससे अटैच है, बॉडी से लिंक है। तो और यहाँ पर ये जो मैंने कहा कि इनकी बॉडी के ऊपर कवरिंग पाई जाती है ट्यूनिक, ठीक है, जो कि सेलुलोस लाइक होती है। तो यहाँ पर ये भी किससे लिंक है, बॉडी से, क्योंकि ये भी इसकी बॉडी की कवरिंग है। तो एक ही बॉडी वाले पॉइंट से इतने सारे पॉइंट्स लिंक है, इंटरकनेक्टेड है। तो अगर आपने ये याद कर लिया तो ये पॉइंट अपने आप ही आपके माइंड में आ जाएंगे। डाइजेस्टिव सिस्टम, दोस्तों हमारा भी बड़ा डाइजेस्टिव सिस्टम है, सभी एनिमल्स का एक डाइजेस्टिव सिस्टम है जिससे कि वो खाना खाता है, पाचन करता है, ठीक है, फूड को डाइजेस्ट करता है। इनके अंदर किस तरह का होता है दोस्तों डाइजेस्टिव सिस्टम, इनके अंदर भी डाइजेस्टिव सिस्टम जो होता है वो कंप्लीट होता है। कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम किसे कहा, किसे कहते हैं, जो कि माउथ से स्टार्ट हो और एनस पर फिनिश हो। एक एलिमेंट्री कैनाल है जो कि माउथ से स्टार्ट हो रही है, एनस पर खत्म हो रही है, बात खत्म। तो इस, इस तरह का जो डाइजेस्टिव ट्रैक या डाइजेस्टिव सिस्टम होगा उसको हम बोलते हैं कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम। और इनके अंदर फीडिंग कैसी होती है, जैसे हम लोग खाना खाते हैं तो ये किस तरह से खाते हैं दोस्तों, इनके अंदर फीडिंग जो होती है वो सीलियरी मोड से होती है, ठीक है, जो कि हम डिस्कस करेंगे herdmania के डाइजेस्टिव सिस्टम को, तो वहाँ पर अच्छे से समझ में आएगा।
तो डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड ये सारे पॉइंट्स लिंक हैं। ब्लड वेस्कुलर सिस्टम की अगर हम बात करते हैं कैसा होता है, ओपन टाइप होता है, ठीक है। ब्लड वेस्कुलर सिस्टम किस तरह का हो सकता है, ओपन टाइप भी हो सकता है, क्लोज टाइप भी हो सकता है। ओपन टाइप में क्या होता है, जो ब्लड होगा वो कहाँ पर फ्लो करेगा, विदाउट किसी वेसल्स के अंदर फ्लो नहीं करेगा। लेकिन क्लोज टाइप में क्या होता है कि किसी वेसल्स के अंदर, जैसे हमारी धमनी सीराएं होती हैं, इनके अंदर फ्लो करता रहता है। जहाँ पर ऐसा कुछ, जब ओपन टाइप में ऐसा कुछ देखने को में नहीं मिलता। अब उसके बाद दोस्तों इसी से ही, जबकि हमने वेस्कुलर सिस्टम तो देख लिया, अब ब्लड की बात करते हैं, इनका ब्लड भी कैसा होगा, उन, उसका कलर कैसा है, उस ब्लड, ब्लड के अंदर पिगमेंट कौन सा प्रेजेंट है, उनके अंदर सेल्स कौन सी प्रेजेंट है। जैसे कि हमने देखा कि इनके अंदर जो एरिथ्रोसाइट्स होती है वो एब्सेंट होती हैं। तो बात खत्म, मतलब कि इसी चीज़ से इसका ब्लड भी लिंक है, वेस्कुलर सिस्टम कैसा है, हार्ट भी इसी चीज़ से कनेक्टेड है। हार्ट कैसा है, जैसे कि मैंने आपको कहा इनका जो हार्ट है तो वो ट्यूबुलर होता है और कहाँ पर वेंट्रल साइड में प्रेजेंट होता है, तो इसी चीज़ से हार्ट भी लिंक है। तो काफ़ी सारी चीज़ें जो होती है वो आपस में इंटरकनेक्टेड है। अगर आप उन, उन कनेक्शन को याद कर लेते हैं तो आप ईजिली किसी भी चीज़ को एक्सप्लेन कर सकते हैं, एग्जाम हो कहीं पर भी आप, ठीक है। रेस्पिरेटरी सिस्टम की बात करते हैं, सांस लेने की क्रिया। दोस्तों जैसे कि हम ना, हमारी बॉडी के अंदर स्पेसिफिक ऑर्गन्स है, फेफड़े हैं जो कि सांस लेने में हेल्प करते हैं, ना, नोज़ है, ठीक है। इसी तरीके से इनकी बॉडी के अंदर फेरिंजियल वाल्स होती है, फेरिंजियल गिल स्लिट्स होती हैं दोस्तों, ठीक है, जिसकी हेल्प से ये सांस लेते हैं। दूसरा ट्यूनिक, मैंने कहा इनकी बॉडी सरफेस पर इसकी कवरिंग पाई जाती है ट्यूनिक, उससे भी ये सांस लेते हैं, वहाँ से भी गैसियस का एक्सचेंज देखने को मिलता है। तो ये जो है इस तरह से इनका रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है, गैसियस एक्सचेंज होता है। नर्वस सिस्टम दोस्तों जिनके होता है, जो एडल्ट के अंदर दोस्तों सिंगल डोर्सल गैंग्लिया ही बची रहती है, ठीक है, एडल्ट के अंदर सिंगल डोर्सल गैंग्लिया ही बची रहती है। एक्सक्रीटरी सिस्टम यानी कि उत्सर्जन, यानी कि जो वेस्ट मटेरियल होता है बॉडी को कैसे बाहर निकाला जाए, क्योंकि वो हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल रहेगा, ठीक है। तो अब उसको बाहर निकालने की जो क्रिया है वो वो किससे होगी, एक्सक्रीटरी सिस्टम से होगी। तो इनके अंदर एक्सक्रीशन के लिए कौन-कौन से ऑर्गन्स, जैसे nephrocytes, pyloric gland, suprarenal glands, तो ये सारी कुछ ग्लैंड्स पाई जाती हैं इन एनिमल्स के अंदर, जिसके अंदर ये अपनी बॉडी से यूरिन या फिसिस को बाहर निकालते हैं। रस रिप्रोडक्शन कैसा होता है, देखो रिप्रोडक्शन से कितने सारे पॉइंट्स लिंक आपको मिलेंगे सिर्फ एक रिप्रोडक्शन पॉइंट से। बाइसेक्सुअल एनिमल है, ठीक है, सबसे पहले तो आप देख सकते हैं एनिमल यूनिसेक्सुअल भी हो सकता है, यानी कि मेल और फीमेल सेपरेट हो सकते हैं, मेल सेक्स ऑर्गन अलग बॉडी में होगा, फीमेल सेक्स ऑर्गन अलग बॉडी में होगा। जैसे कि हम खुद का एग्जांपल लेते हैं, एक हम जो मेल होते हैं, युवा होते हैं, उनके, उनकी बॉडी में अलग मेल सेक्स ऑर्गन्स होता है, फीमेल के अंदर अलग होता है। लेकिन क-, अ, अ, ऐसे भी, ऐसे भी कुछ एनिमल्स हो सकते हैं जिनकी बॉडी में बाइसेक्सुअलिटी देखने को मिलती है, यानी कि मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन एक ही बॉडी के अंदर पाए जा रहे हों, ठीक है। जो दूसरा पॉइंट, अब जो मेल और फीमेल ऑर्गन्स हैं वो आपस में फर्टिलाइजेशन भी होगा, तो फर्टिलाइजेशन वहाँ पर एक्सटर्नल भी हो सकता है, इंटरनल भी होता है। एक्सटर्नल मतलब कि आउटसाइड द बॉडी, बॉडी के बाहर हो रहा है। इंटरनल मतलब यानी कि जो फीमेल की बॉडी है उसके अंदर इंटरनल फर्टिलाइजेशन हो रहा है, यानी कि जो स्पर्म है वो बॉडी के अंदर ही रिलीज किया जा रहा है, तो वो इंटरनल कहलाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखो क्रॉस फर्टिलाइजेशन का मतलब क्या हुआ वो भी मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि इनमें भले ही सेक्स ऑर्गन दोनों के दोनों जो सेक्स ऑर्गन मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन है वो एक ही बॉडी में पाए जा रहे हों, लेकिन ये स्पर्म एक दूसरे का ही लेते हैं।
उसको मतलब इस फर्टिलाइजेशन के लिए दूसरे एनिमल का ही स्पर्म यहाँ पर काम आता है, क्योंकि मैंने कहा कि इनके अंदर ओवरी पहले मैच्योर हो जाती है और स्पर्म बाद में मैच्योर होता है, ठीक है। उसके बाद पॉइंट क्या आता है कि जैसा कि हमने देखा कि बाइसेक्सुअल है, क्रॉस फर्टिलाइजेशन हो रहा है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन है यानी कि outside the body, protogynous condition के बारे में बता ही चुका हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों फर्टिलाइजेशन के बाद क्या बनता है, जाइगोट। जाइगोट के बाद धीरे धीरे वो जैसे जैसे एम्ब्रियो डेवलप करेगा तो आगे क्या बनेगा, या तो वहाँ पर लार्वा बन सकती है या डायरेक्ट वो एडल्ट में कन्वर्ट हो सकता है। तो इस चीज़ को हम कहेंगे डेवलपमेंट। तो डेवलपमेंट मैंने कहा यहाँ पर इनडायरेक्ट भी हो सकता है, डायरेक्ट भी हो सकता है। इनडायरेक्ट के अंदर क्या होता है कि लार्वा फॉर्म होती है, डायरेक्ट के अंदर लार्वा फॉर्म नहीं होता है। तो यहाँ पर हमें देखा कि डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होता है। अब वो जो लार्वा बनती है उस लार्वा का पर्टिकुलर कुछ नाम होगा, जैसे कि यहाँ पर इसमें टेडपोल लार्वा कहलाता है। इनके अंदर जो लार्वा होगा वो टेडपोल लाइक होता है, इसलिए टेडपोल लार्वा कहलाता है। अब उस लार्वा के अंदर भी मेटामॉर्फोसिस होगा, कायांतरण होगा, जिससे कि वो एडल्ट में कन्वर्ट हो जाए। तो मेटामॉर्फोसिस भी टू टाइप्स का होता है, रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस, प्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस। तो हमने देखा कि इनके अंदर जो मेटामॉर्फोसिस होता है वो रेट्रोग्रेसिव टाइप होता है, यानी कि या रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस वहां पर होता है जहां किसी चीज का रिडक्शन हो रहा हो, ठीक है। रिडक्शन का मतलब समझ रहे हैं, जैसे मैंने कहा कि इनकी जो लार्वा फॉर्म हो रही है, लार्वा के अंदर सभी फंडामेंटल फीचर्स, कॉर्डेट के जो मेन फंडामेंटल फीचर्स हैं, जैसे कि डोर्सल नर्व कोड का पाया जाना, नोटोकॉर्ड का पाया जाना, फेरेंजियल गिल स्लिट्स का पाया जाना, पोस्ट एनल टेल का पाया जाना, ये सब इनके अंदर फीचर्स अवेलेबल हैं लार्वल स्टेज में। लेकिन जैसे ही इनके अंदर रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस होता है, धीरे धीरे वो जो सारे प्रोसीजर, जो सारे सारे जो मेन फंडामेंटल फीचर्स हैं वो धीरे धीरे उनका रिडक्शन हो रहा है, यानी कि वो गायब हो रहे हैं। तो हमने क्या सोचा था उनको देख करके, अगर आप इनके लार्वा को देखेंगे तो आपको लगेगा कि कोई बड़ा एनिमल हायर कॉर्डेट बनेगा, लेकिन बनते हैं ये लोअर नॉन कॉर्डेट की तरह, ठीक है, यानी कि खोदा पहाड़ निकली चूहियाँ, वो वाला मैटर निकलता है यहाँ पर। तो देखो आप मेटामॉर्फोसिस भी यहाँ पर रेट्रोग्रेसिव होता है, ठीक है। उसके बाद ये सारा पॉइंट आप देख सकते हैं कि हमने सिर्फ इतने पॉइंट से हमने सारे के सारे जो अब तक हमने पंद्रह फीचर्स या चौदह फीचर्स डिस्कस किया, वो सिर्फ इतने में ही हमारा कवर हो गया। तो इस तरीके से अगर आप अपने माइंड में इस वर्ड्स को कंज्यूम करेंगे, इकट्ठा करेंगे, तो ये जो अगर इंटरकनेक्शन को आप इसको समझ जाएंगे तो आप किसी भी फाइलम को ईजिली एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो ये था जनरल फीचर्स। अब हम डिस्कस करते हैं दोस्तों क्लासिफिकेशन के बारे में। सबसे पहले आप इसको फटाफट नोट कीजिए। चलिए दोस्तों हेडिंग डाल लीजिए, classification of Urochordata. Sub phylum Urochordata को थ्री क्लासेस में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट क्लास है दोस्तों लार्वेसिया, जिसको हम अपेंडिकुलेरिया के नाम से भी जानते हैं। सेकंड क्लास है एसिडिएसी और थर्ड क्लास है थैलेसिया। तो आइए देखते हैं सबसे पहले जनरल फीचर्स ऑफ लार्वेसिया या अपेंडिकुलेरिया। इसके अंदर जो एनिमल्स हैं उनके एग्जाम्पल क्या है और इसके जनरल फीचर्स क्या है। पहला फीचर्स है दोस्तों, ये जितने भी एनिमल्स हैं ये सब पेलाजिक है, यानी कि समुद्र में रहने वाले होते हैं, मैराइन वाटर में रहते हैं और फ्री स्विमिंग होते हैं, ठीक है। फ्री पानी के अंदर सी वाटर के अंदर या मैराइन वाटर के अंदर ये स्विमिंग करते रहते हैं, फ्री स्विमिंग करते हैं और सॉलिटरी होते हैं, यानी कि अकेले एनिमल ये अकेले रहना पसंद करते हैं, कोई कॉलोनी बनाकर रहना पसंद नहीं करते। तो इस तरह के एनिमल्स हैं इनका हैबिटेट से रिलेटेड। दूसरा पॉइंट है दोस्तों, इनके अंदर जो एडल्ट होते हैं, जैसे कि हमने देखा था Urochordata के जनरल फीचर्स के अंदर मैंने आपको क्या बताया, जनरल, इसीलिए तो वो जनरल फीचर्स हैं, ठीक है। जनरल का मतलब एक सामान्य फीचर्स जो कि कॉमनली इसमें पाया जाए। लेकिन अगर आप इसके एक्सेप्शनल केस देखते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल लार्वेसिया, लार्वेसिया का एक्सेप्शनल केस यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि जो एडल्ट बॉडी होती है उनके अंदर टेल प्रेजेंट होता है और टेल के साथ साथ नोटोकॉर्ड भी प्रेजेंट होती है। जबकि हमने जब मेन फीचर्स Urochordata का पढ़ा था तो हमने देखा था कि एडल्ट के अंदर टेल धीरे धीरे डिसअपियर हो जाती है रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस की वजह से, ठीक है। तो यह है एक्सेप्शनल केस। तीसरा पॉइंट है दोस्तों, pharynx only two gill slits, इनकी फेरिंग्स के अंदर only two gill slits present होती है। डेवलपमेंट इनके अंदर दोस्तों जो होता है वो डायरेक्ट होता है। डायरेक्ट डेवलपमेंट का मतलब मैं ऑलरेडी बता चुका हूं कि इनके अंदर लार्वा फॉर्म नहीं होगी, ठीक है, लार्वा नहीं बनती, इसलिए कहेंगे हम डायरेक्ट डेवलपमेंट। चौथा पांचवा पॉइंट है दोस्तों, इनकी जो एडल्ट बॉडी बॉडी होती है वो दोस्तों लार्वा की तरह ही दिखाई देती है, ठीक है। इनकी जो एडल्ट बॉडी होती है वो लार्वा के जैसी दिखाई देती है। तो ये पांच कॉमन फीचर्स है लार्वेसी क्लास लार्वेसिया के। इसका एग्जाम्पल है दोस्तों ओइकोप्लूरा, जैसे कि इंट्रोडक्शन में मैंने आपको दिखाया था और अभी भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये ओइकोप्लूरा इसका एग्जाम्पल है। आगे बढ़ते हैं, एसिडेसी। दोस्तों एसिडेसी क्लास एसिडेसी के अगर हम जनरल फीचर्स की बात करें तो ये भी मैराइन होते हैं, स्टेगनेंट होते हैं। या इस मैराइन का मतलब आप समझ सकते हैं मैराइन वाटर के अंदर रहते हैं। स्टेगनेंट का मतलब होता है ये स्थिर रहकर स्थिर रहना पसंद करते हैं, ज़्यादा स्विमिंग वगैरह इधर उधर चलना फिरना पसंद नहीं करते, ठीक है। एडल्ट बॉडी पूरी तरीके से स्टेगनेंट हो जाती है और इनमें स्टॉक प्रेजेंट भी हो सकता है और नहीं भी, ठीक है। और स्टॉक के हेल्प से अगर प्रेजेंट होता है तो किसी जगह से अटैच हो जाते हैं, किसी सबस्ट्रेटम से अटैच होकर के स्थिर रहना, स्टेगनेंट रहना पसंद करते हैं। दूसरा पॉइंट है दोस्तों, ये सॉलिटरी भी होते हैं और कॉलोनियल भी रहते हैं, ठीक है, यानी कि अकेले रहना भी पसंद करते हैं और झुंड में भी रहना पसंद करते हैं। कॉलोनी वाले जो होते हैं वो बडिंग के द्वारा एक पूरी कॉलोनी फॉर्म कर लेते हैं, बडिंग रिप्रोडक्शन के द्वारा, ठीक है, बडिंग प्रोसीजर के द्वारा वो एक पूरी कॉलोनी फॉर्म कर लेते हैं। तीसरा पॉइंट है दोस्तों, इनके अंदर टेल एब्सेंट होती है, जबकि इनके अंदर टेल प्रेजेंट थी। इनके अंदर कई असंख्य गिल स्लिट्स पाए जाते हैं, न्यूमेरस गिल स्लिट्स, बस इनके अंदर सिर्फ दो गिल स्लिट पाए जाते हैं। तो कुछ कंपेरिजन भी आप कर सकते हैं इनके बीच। इनकी बॉडी के पर जो कवरिंग पाई जाती है जिसको हम टेस्ट या बोलते हैं, जिसकी वजह से इन्हें हम tunicata के नाम से भी जानते हैं, वो टेस्ट जो होती है स्टेबल होती है और ट्यूनिसिन की, की बनी होती है, ठीक है। सिक्स पॉइंट है दोस्तों, इनके अंदर जो डेवलपमेंट होता है वो इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट का क्या मतलब हुआ कि अंदर सबसे पहले लार्वा बनेगा, फिर उसके बाद वो एडल्ट में कन्वर्ट होगा, तो इनके अंदर लार्वा बनता है। अब हम देखते हैं दोस्तों, इन्हें फर्दर दो ऑर्डर्स में डिवाइड किया गया है। यह है एसिडिएसी सिंप्लिसिस और यह है एसिडिएसी कंपोजिटी, ठीक है। इसको दो फर्दर, इस क्लास को, क्लास एसिडिएसी को दो फर्दर ऑर्डर में डिवाइड किया गया है। ऑर्डर नंबर फर्स्ट एसिडिएसी सिंप्लिसिस और एसिडिएसी एसिडी कंपोजिटी, ठीक है। तो इसके कुछ एग्जांपल है, जैसे एसिडिएसी सिम्प्लिसिस के अंदर सियोना रखा गया है, herdmania रखा गया है, मोल, मोलग्यूला रखा गया है। ये तो दोस्तों herdmania जो है आपके सिलेबस के अंदर है, इसको आपको स्टडी करना है। एसिडिएसी कंपोजिटी की बात करें तो इसके अंदर बोट्राइलस रखा गया है और डिगोना रखा गया है। थर्ड क्लास है दोस्तों आपकी थैलेसिया। थैलेसिया के जनरल फीचर्स क्या है? Free swimming animal, pelagic animals होते हैं, सॉलिटरी भी हैं, कॉलोनियल भी हैं, ठीक है, अकेले रहना भी पसंद करते हैं और झुंड में भी रहते हैं कॉलोनी बनाकर। एंड ट्रांसपेरेंट बॉडी कवरिंग, इनकी जो बॉडी कवरिंग होती है वो ट्रांसपेरेंट होती है और इनमें भी बडिंग पाया जाता है, यानी कि कलिका उत्पादन जिसको हिंदी में कहा जाता है, बडिंग द्वारा रिप्रोड्यूस होते हैं। इसको फर्दर थ्री ऑर्डर्स में डिवाइड किया गया। क्लास थैलेसिया को थ्री ऑर्डर्स में डिवाइड किया गया। फर्स्ट क्लास है इसके अंदर साइक्लोमेरिया। इसके अंदर जो क्लास थैलेसिया है इसका फर्स्ट ऑर्डर होगा साइक्लोमेरिया। साइक्लोमेरिया को हम डोलियो डोलियोलिडा भी बोलते हैं और इसका एग्जांपल है दोस्तों डोलियोलम, जो कि मैंने इंट्रोडक्शन में आपको डायग्राम भी दिखाया था। सेकेंड ऑर्डर है दोस्तों हाइमीरिया। हेमीमाइरिया के अंदर दोस्तों इसको हम सॉल्पीडा भी बोलते हैं और इसका इसका एग्जाम्पल है साल्पा, ठीक है। और थर्ड ऑर्डर है दोस्तों ल्यूसिडा। ल्यूसिडा को हम पायरोसोमेटिडा भी बोलते हैं और इसका इसका जो एग्जाम्पल है वो है पायरोसोमा। तो ये है दोस्तों तीन क्लासेस, फाइलम सब फाइलम Urochordata को थ्री क्लासेस में डिवाइड किया गया, लार्वेसिया, अपेंडिकुलेरिया, एसिडिएसी, थैलेसी। तो इसको फटाफट आप नोट करें। सो फ्रेंड्स ये था classification of phylum uro sub phylum Urochordata और जनरल फीचर्स। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे herdmania से रिलेटेड टॉपिक्स। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपको इसी तरह की और भी वीडियोज़ की नीड है तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।